Ante Sundaraniki Telugu movie, Prithviraj Bollywood movie और अनेक movies जो कि इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस में रिलीज़ हुई और रन कर रही है, उनके कलेक्शन के बारे में आपको बताऊंगा। सिक्स डेज कंप्लीट हो चुके हैं, थर्टी लाख का कलेक्शन किया, eleven crore eighty seven lakh. Seventh day की अगर मैं बात करूँ तो मूवी का पच्चीस लाख के आसपास का कलेक्शन है, ज़बरदस्त कलेक्शन है। मूवी का टोटल कलेक्शन होता है ट्वेल्व करोड़ शेयर आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में और ट्वेंटी करोड़ फिफ्टी लाख का ग्रॉस कलेक्शन। अगर मैं एट्थ डे की बात करूं तो मूवी लगभग लगभग जो है ट्वेंटी लाख के आसपास रहेगी, क्योंकि फ्राइडे के दिन और भी movies रिलीज़ होनी है और उसके बाद कहीं ना कहीं दो movies एक साथ जब रिलीज़ होती है या फिर सिनेमा घरों में चली होती है तो of course box office collection में जो है हमें पहले से जो मूवी रन कर रही है उस पर थोड़ा सा ड्रॉप देखने को मिलता है। तो ऑफकोर्स फ्राइडे के दिन तो थोड़ा सा मूवी ड्रॉप लेगी, लेकिन सैटरडे और संडे में देखना होगा कि मूवी दोबारा से कितना ग्रोथ लेगी। भूल भुलैया टू, देखिए भूल भुलैया टू Kartik Aryan के करियर की सबसे बड़ी और सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर मूवी उभर कर सामने आई है। Kartik Aryan के करियर की भी बेस्ट मूवी है और बॉक्स ऑफिस के बारे में अगर हम देखें तो इस मूवी ने तो कमाल कर दिया है। मैं आपको बता दूं कि मूवी का ट्वेंटी सेवन्थ डे का कलेक्शन वन करोड़ टेन लाख के आसपास है। टोटल कलेक्शन होता है one hundred seventy six crore fifteen lakh. अगर मैं बात करूं ट्वेंटी एट्थ डे की तो मूवी फ्राइडे के दिन बहुत ज़्यादा फ़र्क तो कुछ नहीं देखने को मिलेगा। मूवी वन करोड़ के आसपास का कलेक्शन भी करती है तो वन हंड्रेड सेवेंटी एट करोड़ के आसपास जो है मूवी कलेक्शन कर जाएगी। भूल भुलैया टू अक्षय कुमार की मूवी भूल भुलैया वन का ऑफिशियल सीक्वल था, तो मूवी पहले ही बहुत ज़बरदस्त हिट रही थी पहला पार्ट, तो उसी के कारण सेकंड पार्ट को जो है काफ़ी ज़्यादा हेल्प भी मिली। पॉपुलर हो गई थी सोशल मीडिया पे पहले से ही। जब ट्रेलर रिलीज़ हुआ तो लोगों को आ, कहीं ना कहीं एक होता है ना कि मानचित्र या फिर एक नक्शा मूवी का समझ आ गया कि मूवी हमें क्या ऑफ़र कर रही है और हमें क्या देखने को मिलेगा। और जिस तरह से लो, लोगों के रिव्यूज़ आए मूवी को देखने के बाद वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव थे और उसके बाद से तो मूवी अब शायद आ, कितने करोड़ तक जाएगी, दो एक सौ नब्बे करोड़ या दो सौ करोड़। दो सौ करोड़ टच करना थोड़ा मुश्किल लग रहा है, लेकिन नामुमकिन कुछ भी नहीं है। Next Vikram, Tamil movie Vikram, of course अब तक तो आपने इस मूवी का नाम सुन ही लिया होगा। ये मूवी सबसे बड़ी हिट इस साल की तमिल फिल्म इंडस्ट्री की रही है और मैं आपको बता दूं ये मूवी बॉक्स ऑफिस पे लिटरली चमक उठी है। मूवी का बॉक्स ऑफिस में कलेक्शन भी रिकॉर्ड ब्रेकिंग सामने आ रहा है और यहाँ पे अगर हम लेटेस्ट फिगर्स की बात करें तो मूवी के सुपर फिगर्स हैं।
जैसा कि आपको पता है कि फर्स्ट सिक्स डेज़ में मूवी ने जो है वन हंड्रेड नाइन करोड़ के आसपास कलेक्शन कर लिया था तमिलनाडु में। अगर मैं थर्टीन डे की बात करूँ तो मूवी ने टू करोड़ फिफ्टी लाख का कलेक्शन किया है। टोटल कलेक्शन 111 करोड़ तमिलनाडु में और वर्ल्ड वाइड के तो फिगर्स सामने आ रहे हैं वो है 281 करोड़। हालांकि अभी ऑफिशियल फिगर्स क्या होंगे वो आपको पता चलेगा। फोर्टीन डे ऑफकोर्स फ्राइडे होगा तो इस मूवी का भी थोड़ा सा ड्रॉप देखने को मिलेगा और अदरवाइज़ ये मूवी जो है अभी भी नेक्स्ट वीक में भी बॉक्स ऑफिस में दमदार कलेक्शन करने वाली है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो मूवी हमारे पास जो निखर कर सामने आती है आ, वो मूवी है निकम्मा।
आज से मेरी कज़न निकी हमारे साथ रहेगी। उसे कॉलेज ड्रॉप कर देना। मैडम ऐसी है तो ये कैसी हो?
साबिर खान ने इस मूवी को डायरेक्ट किया है और मूवी के अगर हम स्टार कास्ट की बात करें तो अभिमन्यु
पहली बार जब आपने गलती से टच किया by mistake do it again. दूसरी बार मुझे समझ में आ गया
इसमें मेन लीडिंग रोल में है। शिल्पा शेट्टी भी हमें दिखाई देगी, श्रेया भी हमें दिखाई देगी।
आपकी नीयत में कुछ खोट है। माइंड।
आ, म्यूज़िक के बाद उन्होंने एक्टिंग में कदर रख, कदम रखा है तो सक्सेस हो पाती है नहीं हो पाती है वो देखना होगा। कलेक्शन मूवी का वन करोड़ के आसपास ही रहने वाला है पहले दिन का। पृथ्वीराज ऑफकोर्स बहुत ही बड़ी फ्लॉप रही है पृथ्वीराज और बॉक्स ऑफिस में बिल्कुल भी अच्छा कलेक्शन ये नहीं कर पाई है। लेकिन अक्षय कुमार कहाँ मानने वाले, अक्षय कुमार ने जो नेक्स्ट अपनी मूवी है रक्षाबंधन,
तेरे साथ हूँ मैं।
ये मूवी कि ये मूवी थी बहुत बहुत तो पहले दिन में अपर हैंड आमिर खान के पास ही ऑफकोर्स रहेगा और उनकी मूवी लाल सिंह चड्ढा जो है आ, वो मुझे लगता है ट्वेंटी फाइव करोड़ के आसपास का कलेक्शन कर सकती है और वहीं अक्षय कुमार की मूवी जो है वो फिफ्टीन से ट्वेंटी करोड़ के बीच का कलेक्शन। अगर सिंगल डे पे दोनों movies अलग अलग दिनों पर रिलीज़ होती है तो दोनों में पोटेंशियल है कि मूवी जो है पहले दिन की ओपनिंग जो है वो थर्टी करोड़ के आसपास की ले, लेकिन अब ऐसा नहीं हो पा रहा है तो दोनों का कलेक्शन जो है आपस में बंटने वाला है। वेल आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं आप कौन सी मूवी का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, लाल सिंह चड्ढा या फिर रक्षाबंधन। तो ये थी आज की कुछ movies जिनका update मैंने आपको बताया। आपको क्या है कहना कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं, सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।